असलाम लेकूम प्रेंड्स कैसे आप सब लोग तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए बहुत ही मज़िदार से स्नैक्स शाम होती है तो चाई की तलब होती है यहां बच्छों को शाम को थोड़ी सी क्रेमिंग होती है उसके लिए बहुत जमी और बहुत हैल्दी स्नैक्स ह यहां मैंने दो अंडे लिये हैं इसमें हरा धन्या 1 tbsp मैंने इसमें डाल दिया है और उनको अच्छे से मिक्स कर लगते हैं अब इन 2 अंडों में मैं डाल रही हूं 4 tbsp दहीं बहुत अच्छे से मिक्स कियावा दहीं है अब इसमें डाल रहे हैं वन टेबल स्पून काली मिर्च वन टेबल स्पून ही नमक हाफ टेबल स्पून कुटीवी मिर्च हैं स्पाइस आप अपनी पसंद से भी रख सकते हैं कम ज्यादा और जनाव इसमें जाएगा फोर टेबल स्पून मैदा इतनी थिक हमने यह पेस्ट बना लियाएगा अब इसमें मिला देते हैं चीज अब अपनी पसंद से भी ले सकते हैं मोज दीला चीज चाहिए चटर चीज चाहिए जो आपको पसंद है और इसमें अच्छे से मिक्स करना है रूम टेंपरेचर पर रखी भी चीज है तो जल्दी से मैल्ट हो जाती है पर फ्रीजर सी निकालके करेंगे तो वह बहुत टाइम लिएगी अच्छे ये ह् dew गया यह एक दर्म्याने साइज का बैंगर लिया है अर एक आलू को भी इसि तरह हमने रूमें कट करद लिया है एसे से डाल देंगे और स्पून की हल्प से निकालेंगे और फ्राइ कर लेंगे तो चलते हैं इसे फ्राइक करने की तर यहां आय गर्म हो चुका है इसमें डालते हैं दोनों को अलग फ्राइ करेंगे आलू ज्यादा टाइम लेते हैं और बैंगन कम टाइम लेते हैं तर निकालते हैं अच्छी तो दोनों साइड से बहुत अच्छा कलर आ गया है इन्हें हम करते हैं टी शाउट तो देखा ना जट पट तियार हो गए जितने में आप चाय बनाएंगे और ये स्नैक्स बिल्कुल रेडी देखने में बिल्कुल पकोडों जैसा लग रहा है लेकिन टेस्ट में ब अच्छा को मिक्स करके ये स्ट तो थोड़ा सा हनीवीस में बहुत पेस्ट निए बेदी बेतरीन हैं बचों के लैंच बॉक्स में बढ़ने सकते हैं इस तरह सबजी भी खा लेंगे इसके साथ ही साइमा को दीजिए इजाज़त इस शेट के साथ चलते रहेंगे मेरे बाद अबी काफले यहां चलते रहेंगे काफले भी मेरे बाद यहां फकत एक तारा टूपने से फलक तनहा नहीं होता इसके साथ हिसाइमा को दीजिए इजाज़त फिर मिलेंगे किसी नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफिज